Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं Makki ka Daliya का namkeen Daliya. फ्रेंड्स, ये बहुत टेस्टी बनता है, तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे बनाने के लिए मैंने मैंने कुकर रखा है, उसके अंदर तीन छोटे चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद जीरा डाला है आधा छोटा चम्मच, एक तेज पत्ता डाला है और दो सूखी लाल मिर्च डाली है। और फिर अच्छे से इसे चटक जाने के आधा छोटा चम्मच राई डाली है। राई अच्छे से चटक जाने के बाद मैंने इसके अंदर हींग डाली है। Makki ka Daliya है तो हींग डालना ज़रूरी है। फिर मैंने लहसुन को काट के डाला है, तो आधा छोटा चम्मच मैंने बारीक लहसुन डाला है। और फिर दो हरी मिर्च डाली है बारीक काट के, लंबे स्लाइस में काट के मैंने प्याज डाले हैं। सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया है। और फिर मैंने इसके अंदर डाली है गाजर। गाजर को मैंने बारीक काट के डाला है। और आप इसमें जो पसंद की वेजीज हो वो ही डालें, अगर इसमें से कुछ पसंद ना हो तो आप स्किप करें। फिर मैंने इसके अंदर आलू डाले हैं, अच्छे से सभी को मिक्स कर लिया। दो मिनट मैंने अच्छे से तेल के अंदर सभी सब्जियों को भून लिया है। फिर मैंने इसके अंदर डाले हैं मसाले, तो आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और आधा छोटा चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला है। आधा छोटा चम्मच ही मैंने इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर डाला है। आप मसाले अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रखें। फिर एक छोटा चम्मच नमक डाला है। सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया है ताकि मसाले भी अच्छे से इसमें पक जाए। फिर जो Makki ka Daliya होता है वो ही मैंने लिया है, तो एक बाउल मैंने Makki ka Daliya लिया है। फ्रेंड्स, वो टेस्टी बनता है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Makki ka Daliya मैंने इसके अंदर डाल लिया है और अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है। दो मिनट मैंने इसे पका लिया है मीडियम फ्लेम पे, तो अच्छे से इसे दो मिनट मैंने मसाले के साथ सेक लिया है। फिर मैंने दो ग्लास इसके अंदर पानी डाला है, तो पानी मैंने इसके अंदर गुनगुना डाला है। गुनगुना पानी ही डालना है फ्रेंड, को पकने के लिए इतना पानी काफ़ी है, तो मैंने दो ग्लास पानी डाला है। इससे ज़्यादा पानी नहीं डालना है और कम भी नहीं डालना है। अब इसके अंदर मैंने आमचूर पाउडर डाला है आधा छोटा चम्मच, मैगी मसाला डाला है थोड़ा सा, और थोड़ा सा डाला है गरम मसाला लगभग आधा छोटा चम्मच, और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी मैंने थोड़ा सा कलर के लिए डाल दिया है, और थोड़ा सा मैंने जलजीरा पाउडर डाला है खट्टा मीठा बने इसलिए। और फिर मैंने इसके अंदर डाले हैं टमाटर। सभी को अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, फिर थोड़ी सी मैंने इसमें कसूरी मेथी भी डाली थी, तो अच्छे से मिक्स करने के बाद इस तरह से दिख रहा है। फिर मैंने कुकर का ढक्कन लगा दिया है ताकि हम इसे अच्छे से पका सके। तो दो सीटी मैंने ले ली है कुकर के अंदर। आप दो सीटी के बाद अच्छे से ये पक जाएगा। तो मैंने दो सीटी में ही इसे पकाया है। अगर आपको कच्चा लगे तो आप एक सीटी और ले सकते हैं। गैस की फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दी है। ठंडा होने के बाद मैंने सीटी को चेक कर लिया है। फिर मैंने इसे कुकर को खोल के प्लेट के अंदर सर्व कर लिया है। तो फ्रेंड्स, Makki ka Daliya बनके हमारा तैयार है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। गेहूं का दलिया तो आपने ज़रूर बनाया होगा, तो मक्की के दलिए को भी ऐसे नमकीन बनाएं, बहुत टेस्टी लगता है। फिर ऊपर से डाली है मैंने धनिया पत्ती। धनिया पत्ती से इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा, तो धनिया पत्ती डाल दी है मैंने। और थोड़ा सा मैंने इस पर डाला है टमाटर सॉस। अगर आपको पसंद हो तो डालें, वरना स्किप करें।
और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much friends.